नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel में। दोस्तों, साल 2023 का आखिरी यानी कि दूसरा चंद्र ग्रहण 29 अक्टूबर 2023 दिन रविवार को लगेगा। 12 राशियों में से चार राशियां होंगी करोड़पति मालामाल। दोस्तों, आपको बता दें 29 अक्टूबर को लगने वाली साल 2023 की आखिरी यानी कि दूसरा चंद्र ग्रहण के प्रभाव से 12 राशियों में से चार राशि वालों की किस्मत चमकने वाली है। आपको बता दें कि 12 राशियों में से चार राशि वाले अब धन से मालामाल होने वाले हैं। यूं कहें कि स्वयं विधाता भी नहीं रोक सकते इन चार राशि वालों को करोड़पति बनने से, मालामाल बनने से। 29 अक्टूबर चंद्रग्रहण के दिन। तो आखिर ये भाग्यशाली चार राशियां कौन-कौन सी है जो कि 29 अक्टूबर को लगने वाले साल 2023 के आखिरी यानी कि दूसरे चंद्रग्रहण के प्रभाव से करोड़पति बनने वाली है। ये चार राशि वाले अब धन से मालामाल होने वाले हैं। आज इस वीडियो में हम आपको उन भाग्यशाली राशियों के बारे में संपूर्ण और सटीक जानकारी देने वाले हैं। साथ ही साथ 29 अक्टूबर को लगने वाला साल 2023 का दूसरा यानी कि आखिरी चंद्र ग्रहण भारत में दिखाई देगा या नहीं, सूतक काल का सही समय, सूतक काल किस समय से किस समय तक रहेगा, साथ ही साथ चंद्र ग्रहण किस समय से किस समय तक लगेगा, साथ ही साथ गर्भवती महिलाओं से जुड़ी कुछ महत्वपूर्ण और विशेष जानकारी देंगे। साथ ही साथ ग्रहण काल के दौरान क्या खाना चाहिए, क्या नहीं, कौन-कौन सी सावधानियां रखनी चाहिए और कौन-कौन से उपाय आपको करने चाहिए। इस वीडियो के माध्यम से हम आपको साल 2023 की आखिरी चंद्र ग्रहण यानी कि 29 अक्टूबर दिन रविवार को लगने वाले ग्रहण के बारे में संपूर्ण और सटीक जानकारी देने वाले हैं। इसलिए आप लोग अपने फ़ायदे के लिए इस वीडियो को शुरू से अंत तक बिना काटे, बिना स्किप किए पूरा वीडियो देखें। ये महत्वपूर्ण लाभकारी वीडियो आपके लिए बहुत ज़रूरी है, क्योंकि दोस्तों इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको किसी भी यूट्यूब चैनल पे नहीं मिलने वाली। बिल्कुल संपूर्ण 100 परसेंट सटीक जानकारी इस वीडियो के माध्यम से हम आपको देने वाले हैं, इसलिए शुरू से अंत तक वीडियो को पूरा देखें। दोस्तों, वीडियो को शुरू करें सबसे पहले आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि भगवान महाकाल का नाम लेकर वीडियो को लाइक कर दें और सच्चे दिल से कमेंट बॉक्स में जय महाकाल अवश्य लिखें, जिससे भगवान भोलेनाथ का आशीर्वाद आपको सीधे प्राप्त हो सके और चंद्रग्रहण का कोई भी अशुभ प्रभाव आपके और आपके परिवार के ऊपर ना पड़े। और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को अपने दोस्तों में शेयर ज़रूर करें ताकि और लोगों तक भी ये संपूर्ण सटीक जानकारी पहुंच सके। दोस्तों, आपको बता दें, साल 2023 का आखिरी चंद्र ग्रहण 29 अक्टूबर दिन रविवार को लगेगा। तारीख की बात करें तो ये चंद्र ग्रहण 28 अक्टूबर की रात देर रात एक बजकर छः मिनट पर लगने वाला है, जो कि मध्यरात्रि दो बजकर बाईस मिनट तक रहेगा। यदि दूसरे शब्दों में कहें तो साल 2023 का आखिरी चंद्र ग्रहण होगा 29 अक्टूबर यानी कि रविवार को एक बजकर छः मिनट से दो बजकर बाईस मिनट तक रहेगा, जो कि 28 तारीख की रात्रि का समय होता है। इसकी जो अवधि रहेगी वो एक घंटे 16 मिनट की रहेगी। दोस्तों, आपको बता दें कि ये बहुत ही प्रभावशाली चंद्र ग्रहण होगा और इस चंद्र ग्रहण का प्रभाव भारत में भी देखने को मिलने वाला है। और बता दें कि सभी 12 राशियों पर इस चंद्र ग्रहण का प्रभाव पड़ेगा। सभी 12 राशियों पर अलग-अलग प्रभाव पड़ेगा। ये चंद्र ग्रहण आपको साथ ही साथ ये बता दें कि ये चंद्र ग्रहण भारत में तो दिखाई देगा ही देगा, इसके अलावा ऑस्ट्रेलिया और Asia, Europe, North America, South America के अधिकतर हिस्सों में और हिंद महासागर, पैसिफिक, अटलांटिक और अंटार्कटिका में भी दिखाई देगा। और बता दें कि इस चंद्र ग्रहण का सूतक काल भी मान्य होगा, जो कि चंद्र ग्रहण से 9 घंटे पहले शुरू हो जाएगा और इस अवधि में कोई भी शुभ कार्य नहीं किए जाते हैं, पूजा पाठ नहीं किए जाते। तो सूतक काल के नियमों का पालन भी करना तो अति आवश्यक है।
आपको समझ में आ गया होगा कि इस साल जो चंद्र ग्रहण लगेगा 28 अक्टूबर की देर रात यानी कि 29 अक्टूबर की सुबह, 28 अक्टूबर की देर रात एक बजकर छः मिनट से लगेगा और मध्य रात्रि को दो बजकर बाईस मिनट तक रहेगा, यानी कि एक घंटा सोलह मिनट का रहेगा ये चंद्र ग्रहण। क्या सावधानी बरतनी है आपको और 9 घंटे पहले सूतक काल लग जाएगा, उसमें क्या करना है? सूतक काल के नियमों का पालन भी आपको अवश्य करना चाहिए और आप ये कर सकते हैं कि इस समय भगवान के मंत्रों का जाप करें, भगवान शिव के मंत्रों का जाप करें, मन ही मन भगवान विष्णु जी के मंत्रों का जाप करें, आपको लाभ मिलेगा और चंद्र ग्रहण का कोई भी अनु अशुभ प्रभाव आपके ऊपर नहीं पड़ेगा। साथ ही साथ ग्रहण काल के दौरान गर्भवती महिलाओं को क्या-क्या सावधानी बरतनी चाहिए, आइए बता देते हैं। गर्भवती महिलाएं चंद्रग्रहण के दौरान क्या करें? गर्भवती महिलाओं को ग्रहण काल के दौरान घर के अंदर रहना चाहिए। गर्भवती महिलाओं को चंद्रग्रहण के दौरान जागते रहना चाहिए और पूजा पाठ या मंत्रों का जाप करते रहना चाहिए। ग्रहण समाप्त होने के बाद चंद्रग्रहण के दुष्प्रभावों से बचने के लिए उन्हें स्नान अवश्य करना चाहिए। घर के अंदर की किरणों से बचने के लिए खिड़कियों को मोटे पर्दे से ढकना सुनिश्चित करें और साथ ही साथ गर्भवती महिलाएं ग्रहण काल के दौरान भोजन नहीं करना चाहिए, क्योंकि ये वर्जित माना जाता है। हालांकि भोजन करने से पहले वो एक काम ये कर सकती हैं कि जो भी आप भोजन करें उसमें एक तुलसी का पत्ता डालें। ध्यान दें, तुलसी का आपको पत्ता वो चंद्र ग्रहण से पहले ही तोड़कर रख लेना है। जो भी खाना बना बनाएं उसमें आपको तुलसी का पत्ता डाल देना है, फिर आप भोजन ग्रहण करें। ऐसा करने से चंद्र ग्रहण का कोई भी अशुभ प्रभाव आपके ऊपर और आपके शिशु के ऊपर नहीं पड़ेगा। हालांकि गर्भवती महिलाओं को अपने बच्चे के स्वास्थ्य को लेकर ग्रहण काल के दौरान भोजन जरूर करना चाहिए। आपको अपने खाने वाले भोजन में तुलसी का पत्ता डाल लेना है और ग्रहण काल के दौरान आप भगवान शिव के मंत्रों का जाप करें। निरंतर महामृत्युंजय मंत्र का जाप करते रहें। भगवान विष्णु जी के मंत्रों का जाप करते रहें। इससे आपके और आपके शिशु के ऊपर चंद्रग्रहण का कोई भी अशुभ प्रभाव नहीं पड़ेगा।
साथ ही साथ आपको तेज धार वाली वस्तुएं जैसे कैंची, चाकू, पिन आदि के उपयोग से बचना चाहिए। इससे जन्म दोष हो सकता है और आपके शिशु पर इसका नकारात्मक प्रभाव पड़ सकता है। ध्यान रखें कि ग्रहण काल के दौरान कोई भी धारदार वस्तुएं, कोई भी नुकीली चीज़ आप न छुएं, इससे बचें। चलिए दोस्तों, बात करते हैं उन चार खुशनसीब और भाग्यशाली राशियों के बारे में जो कि 29 अक्टूबर को लगने वाले साल 2023 के दूसरे यानी कि आखिरी चंद्र ग्रहण के प्रभाव से करोड़पति बनने वाली है। ये चार राशि वाले धन से मालामाल होने वाले हैं। यूं कहें कि अब विधाता भी नहीं रोक सकते इन चार राशि वालों को करोड़पति बनने से, मालामाल बनने से। 29 अक्टूबर को यानी कि चंद्र ग्रहण के दिन। तो चलिए शुरू करते हैं। कौन-कौन सी है चार खुशनसीब और भाग्यशाली राशियां? दोस्तों, इन चार खुशनसीब और भाग्यशाली राशियों में जो पहली राशि आती है, जो 29 अक्टूबर चंद्रग्रहण के दिन करोड़पति बनने वाली है, मालामाल बनने वाली है, पहली खुशनसीब भाग्यशाली राशि है मेष राशि। चंद्रग्रहण का प्रभाव मेष राशि वालों पर बहुत अधिक शुभ रहने वाला है। दोस्तों, ग्रहण के शुभ प्रभाव के कारण मेष राशि वालों की आर्थिक स्थिति अच्छी होगी। साथ ही साथ इन्हें कार्यक्षेत्र में तरक्की मिलने की संभावना है। कार्यक्षेत्र में इस राशि वालों के कार्य की जमकर तारीफ की जाएगी। नौकरी के साथ जो लोग व्यवसाय में रुचि रखते हैं उनके लिए भी चंद्र ग्रहण शुभ रहेगा। यदि आप किसी नए कार्य को शुरू करने पर विचार कर रहे हैं तो समय आपके लिए बहुत ही अच्छा साबित होगा। साथ ही साथ यदि आपका कोई कर्ज चल रहा है, उससे कर्ज से आपको छुटकारा मिलने वाला है। साथ ही साथ आपको मनचाही नौकरी भी मिलने वाली है। साथ ही साथ नौकरी में प्रमोशन के साथ साथ वेतन वृद्धि के भी योग हैं। घर परिवार में खुशनुमा माहौल रहेगा। कहना गलत नहीं होगा, ये चंद्र ग्रहण आपके लिए अत्यंत लाभकारी साबित होगा।
दोस्तों, इस लिस्ट में जो अगली राशि है वो है तुला राशि। तुला राशि वालों को बता दें कि ये चंद्र ग्रहण आपके लिए अत्यंत शुभ रहने वाला है। इस दौरान आपके पास नौकरी के नए अवसर आ सकते हैं। इस दौरान धन की वृद्धि की भी संभावना है। तुला राशि वालों, इस ग्रहण के दौरान आपकी आर्थिक स्थिति और मजबूत होगी। चंद्र ग्रहण के दौरान आपके जो भी रुके हुए काम थे वे अब पूरे होंगे। आपको चारों तरफ से अब लाभ ही लाभ मिलने वाला है। आपको किसी बड़े कार्य में सफलता भी मिलने से अपार धन की प्राप्ति नजर आ रही है। साथ ही साथ आपके घर परिवार में खुशनुमा माहौल रहेगा। साथ ही साथ आपको बता दें, जो भी आपके रुके हुए कार्य थे अब आपको समय पर पूरे होते हुए नजर आने वाले हैं। साथ ही साथ जो लोग नौकरी की तलाश में हैं उनको अब मनचाही नौकरी मिलने वाली है। साथ ही साथ जो लोग विदेश में जाकर पढ़ाई या फिर नौकरी का, नौकरी करने का सपना देख रहे हैं तो वो सपना भी इनका अब जल्द पूरा हो सकता है। जी हाँ, तो साथ ही साथ आप नया वाहन या फिर नया मकान खरीद सकते हैं। इसके शुभ संयोग आपके लिए बनते नजर आ रहे हैं। तुला राशि वालों, कहना गलत नहीं होगा, ये चंद्र ग्रहण आपके लिए अत्यंत लाभकारी साबित होने वाला है। चारों तरफ से आपको खुशियां ही खुशियां मिलने वाली है। दोस्तों, इस लिस्ट में जो अगली राशि है वो है कुंभ राशि। दोस्तों, कुंभ राशि वालों को बता दें कि इस चंद्र ग्रहण के प्रभाव से, इस चंद्र ग्रहण के का प्रभाव आपके लिए शुभ देखने को मिलने वाला है। कुंभ राशि वालों को बता दें कि आपको कार्य क्षेत्र में ना सिर्फ आर्थिक तरक्की मिलेगी बल्कि पदोन्नति होने की भी संभावना है। इस दौरान कुंभ राशि वालों के पास आय के नए-नए स्रोत बढ़ने के साथ-साथ निवेश पर भी आप ध्यान केंद्रित करें, क्योंकि ये समय आपके लिए अत्यंत लाभकारी साबित होने वाला है। जिसमें भी आप निवेश करेंगे उसमें आपको अपार वृद्धि होगी, लाभ होगा। साथ ही साथ आप ग्रहण काल के दौरान कार्य संबंधी मामलों को लेकर यात्रा पर भी जा सकते हैं, जो कि यात्रा आपके लिए आर्थिक दृष्टिकोण से लाभ देने वाली रहेगी। जो लोग नौकरी करते हैं उनको नौकरी में पदोन्नति के साथ-साथ वेतन वृद्धि के भी योग हैं। साथ ही साथ आपके घर परिवार में खुशनुमा माहौल रहेगा। आपको चारों तरफ से खुशियां ही खुशियां मिलने वाली है।
जो भी रुके कार्य थे अब आपके समय पर पूरे होने वाले हैं। आपकी आर्थिक स्थिति में सुधार होने की संभावना रहेगी। इस दौरान आपके कई काम बनेंगे। यात्रा से आपको लाभ होने के आसार हैं। बिजनेस वाले लोगों के लिए ये चंद्र ग्रहण बहुत ही शुभ फलदायी साबित होगा। कार्यस्थल और समाज में आपका यश बढ़ेगा। कहना गलत नहीं होगा, कुंभ राशि वालों, चंद्र ग्रहण आपके लिए अत्यंत लाभप्रद रहने वाला है। इस चंद्र ग्रहण के प्रभाव से आपको चारों तरफ से अब खुशियां ही खुशियां मिलने वाली है। इस लिस्ट में जो अगली राशि है वो है कन्या राशि। कन्या राशि वालों को बता दें कि ये चंद्र ग्रहण आपके लिए बहुत ही लाभप्रद साबित होने वाला है। आपके लिए आर्थिक स्थिति बहुत ही अच्छी होने वाली है। साथ ही साथ आपको इस ग्रहण काल के दौरान कुछ सावधानियां भी रखनी होगी, जैसे आप किसी पर भी आंख बंद कर विश्वास ना करें, अन्यथा आपके साथ धोखा हो सकता है। लेकिन आपको ये बता दें, ये चंद्र ग्रहण आर्थिक दृष्टिकोण से आपके लिए बहुत ही अच्छा साबित होगा। इस चंद्र ग्रहण के प्रभाव से आपकी आर्थिक स्थिति में सुधार आने की संभावना है। आपके कई अधूरे काम बनेंगे। इस दौरान किए गए सारे काम आपके लिए सफल होंगे। इसी दौरान की गई सभी यात्राएं आपके लिए लाभप्रद रहेगी। व्यापार से जुड़े लोगों के लिए ये ग्रहण बहुत ही शुभ रहने वाला है। प्रॉपर्टी में निवेश करने के लिए समय अच्छा रहेगा और ऐसा करना इस दौरान आपके लिए लाभकारी सिद्ध होगा। साथ ही साथ आपके घर परिवार में खुशियों का वातावरण रहेगा। आपके प्रेम संबंध मजबूत होंगे। संतान पक्ष से कोई शुभ समाचार आपको प्राप्त हो सकता है। कहना गलत नहीं होगा कन्या राशि वालों, ये चंद्र ग्रहण आपके लिए चारों तरफ से खुशियों की सौगात लेकर आने वाला है। दोस्तों, इस लिस्ट में जो अगली राशि है वो है वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि वालों को बता दें कि ये चंद्र ग्रहण आपके लिए अत्यंत शुभ फलदायी साबित होगा। आपकी आर्थिक स्थिति में सुधार होगा। साथ ही साथ नौकरी, सरकारी नौकरी में कार्यरत लोगों के लिए ये ग्रहण शुभ और फलदायी साबित होगा। विदेश में नौकरी प्राप्त करने के लिए नौकरी में उन्नति के लाभ मिलेंगे। ग्रहण काल के दौरान जितना हो सके आप भगवान शिव के मंत्रों का जाप करें। इससे आपको सुबह परिणामों की प्राप्त, इससे आपको सुखद परिणामों की प्राप्ति होगी। व्यवसाय के विस्तार के लिए कुछ नीतियां बनाएं और उन्हें सही ढंग से लागू करने में भी आप सफलता प्राप्त करेंगे। स्थल में लाभ होने की संभावना है। नौकरी में कई अच्छे अवसर आपको प्राप्त हो सकते हैं। साझेदारी के काम में मुनाफा मिलने की उम्मीद है। इस अवधि में आप अपने काम को लेकर कार्यस्थल पर एक अलग पहचान बनाने में सफल हो सकते हैं। इस दौरान आप अपने लक्ष्यों पर कड़ी मेहनत करते हुए भी नजर आएंगे। वृश्चिक राशि वालों, आपके घर परिवार में इस दौरान खुशियों का माहौल होगा। चारों तरफ से आपको आर्थिक लाभ प्राप्त होने के संकेत नजर आ रहे हैं। साथ ही साथ आपके प्रेम संबंध मजबूत होंगे। कहना गलत नहीं होगा, वृश्चिक राशि वालों, ये चंद्र ग्रहण आपके लिए अत्यंत लाभकारी साबित होगा। दोस्तों, ये थी वो खुशनसीब और भाग्यशाली राशियां जो कि चंद्र ग्रहण के प्रभाव से करोड़पति होने वाली है। ये चंद्र ग्रहण इन चार राशि वालों के लिए अत्यंत लाभकारी साबित होने वाला है। इस चंद्र ग्रहण के प्रभाव से ही इन चार राशि वालों के जीवन में अनेकों प्रकार के लाभ और बड़ी सफलताओं की इन चार राशि वालों को प्राप्ति होने वाली है, जिससे इन चार राशि वालों का जीवन बदल जाएगा। दोस्तों, आपसे अनुरोध है, कमेंट बॉक्स में आप सच्चे दिल से जय महाकाल ज़रूर लिखें और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें।